हेलो दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं ये है चंदा का घर और यहाँ पर चंदा और राधा सोनम को स्विमिंग कंपटीशन की तैयारी करवा रहे हैं। चलिए देखते हैं आज की कहानी में क्या होता है। चलो चलो अच्छे से प्रैक्टिस करती हूँ। वैसे भी मम्मी ने मेरा बहुत ही अच्छे से प्रैक्टिस करवा दिया है, मैं ही जीतूंगी। <laughs> मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। अरे वाह, देखो तो ज़रा सोनम कितने अच्छे से प्रैक्टिस कर रही है। अरे हाँ राधा, तुम देख लेना सोनम ही जीतेगी, मैं बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ। सोनम ने तो आज तक मुझे कभी भी निराश नहीं किया है, तो आज थोड़ी ना करेगी। अरे हाँ दीदी, आप सही बोल रही हैं। अरे वो सब छोड़िए, लेकिन टाइम कितना हो रहा है? टाइम हो गया है शायद। अरे नहीं राधा, अभी तो थोड़ा बहुत टाइम है ही, तब तक प्रैक्टिस कर लेगी सोनम। <laughs> और फिर तभी यहाँ से चिंकी और नेहा जा रहे होते हैं। चलो चलो जल्दी चलो जल्दी चलो, ज़्यादा टाइम नहीं रह गया है। अरे हाँ मम्मी चलो चलते हैं जल्दी से। अरे अरे ये क्या, अरे ये क्या, देखो तो सोनम तो अभी भी प्रैक्टिस कर रही है। अरे भाई चंदा, चलना है या नहीं, या फिर यहीं पर रह के कंपटीशन हरवाना है अपनी बेटी को? <laughs> अरे मम्मी देखो तो चंदा आंटी जो सोनम से लास्ट टाइम तक भी प्रैक्टिस करवा रही है और आपने तो मुझे दिन भर काम करवाया था। अरे अरे हाँ चिंकी बेटा, वो इसलिए कि तुम मजबूत हो जाओ और कंपटीशन जीत कर ही आओ, ठीक है ना? ठीक है मम्मी, आप बोलती हैं तो ठीक है। हाँ हाँ देखना चिंकी बेटा, तुम इतनी मजबूत हो चुकी हो कि तुम ही जीतोगी कंपटीशन। ठीक है। अच्छा सोनम जल्दी चलो, टाइम बिल्कुल भी नहीं है, चलो चलो जल्दी चलते हैं, वरना तुम लेट आओगे तो तुम्हें डिस्क्वालीफाई कर देंगे। अरे हाँ हाँ चिंकी तुम चलो, हम बस आ ही रहे हैं। मम्मी कितना टाइम हो गया है, चलिए ना चलते हैं, देखो चिंकी जा रही है। अरे क्या चिंकी, तुम अपने पे ध्यान दो, ठीक है ना, तुम्हें जीतना है, चलो जल्दी। अरे सोनम अभी बहुत ज़्यादा टाइम बाकी है, ये नेहा भी ना पता नहीं क्यों इतना जल्दी जल्दी कर रही है। हाँ नहीं तो। और फिर तभी यहाँ पर सोनम के पापा भी आ जाते हैं। चलो चलो जाता हूँ भाई, कंपटीशन तो शुरू होने वाला है, सोनम भी गई होगी, चलो जाकर थोड़ा बहुत पानी वानी पी के आ जाता हूँ। अरे अरे ये क्या, देखो तो जरा, सोनम तो अभी यहीं पर है। अरे चंदा, ये तुम क्या कर रही हो? सोनम को अभी तक लेके क्यों नहीं गई? कंपटीशन वहाँ शुरू होने वाला है, तुम लोग यहाँ पर अभी भी प्रैक्टिस कर रहे हो। अरे क्या कंपटीशन शुरू होने वाला है? अरे नहीं नहीं मम्मी, मैं हार जाऊंगी, जल्दी जाना पड़ेगा। अरे हाँ हाँ सोनम, मैं हूँ तो डरने की क्या बात है, चलो मैं तुम्हें जल्दी से अपने स्कूटर पर बैठा कर छोड़ आता हूँ। अरे हाँ पापा जल्दी चलिए जल्दी चलिए। अरे हाँ सोनम चिंता मत करो, मैं तुम्हें बहुत ही जल्दी पहुंचा दूंगा। अरे तुम सब आ जाना, ठीक है ना, जल्दी वहां पर। अच्छा सोनम तुम अच्छे से बैठ गई हो ना, पकड़ कर बैठना। हाँ हाँ पापा मैं बैठ गई हूँ, जल्दी चलिए वरना मैं हार जाऊंगी। अरे नहीं, मेरे होते हुए तुम कैसे हारोगी। अच्छा सोनम की मम्मी और राधा तुम लोग जल्दी से आ जाना वहां पर। वो तो अच्छा हुआ मैंने देख लिया सोनम को। अरे क्या दीदी आप भी ना, मैं बोल ही रही थी कि टाइम है या नहीं, लेकिन आपने कुछ कान ही नहीं किया मेरी बातों पर। चलो चलो जल्दी चलते हैं, हम भी चलते हैं, मुझे भी देखना है। अरे हाँ राधा, मुझे भी अपनी बेटी का कंपटीशन देखना है, चलो चलो जल्दी चलते हैं वरना हम भी लेट पहुंचेंगे। ये बोलकर चंदा और राधा वहां से जाने लगती हैं। चलो चलो जल्दी चलते हैं। अरे हाँ दीदी चलो ये चलिए चलते हैं जल्दी से। और यहाँ पर सभी श्याम को अकेला ही छोड़कर चले जाते हैं, इसलिए वो जोर जोर से रो रहा होता है।
अरे मैं भी ना कितनी बड़ी बुद्धू हूँ, श्याम को तो यहीं पर भूल कर जा रही थी। <laughs> अरे मुझे माफ़ कर दो श्याम, मैं तुम्हें भूल कर ही जा रही थी, मेरा प्यारा बेटा। अरे राधा जल्दी चलो। अरे हाँ हाँ दीदी आ रही हूँ बस। और यहाँ पर सभी स्विमिंग कंपटीशन के लिए जमा हो रहे होते हैं और यहाँ पर सारे बच्चे भी तैयार होते हैं स्विमिंग कंपटीशन के लिए। अरे आखिर ये सोनम कहाँ पर रह गई? अच्छा ठीक है, सारे बच्चे रेडी है ना, सारे बच्चे आ गए हैं ना, अब हम सिर्फ पाँच मिनट ही रुकने वाले हैं। वैसे मुझे उम्मीद है कि आप सबने अच्छे से और जमकर प्रैक्टिस की होगी। <laughs> देखो तो ज़रा, सोनम तो अभी तक नहीं आई, वो तो अच्छा हुआ मैं चिंकी को टाइम पर ले आई। अरे सोनम कहाँ पर रह गई? टाइम तो बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ पाँच ही मिनट है। राधा, चंदा जी और ये सोनम के पापा आखिर कहाँ पर रह गए? जल्दी आओ भाई जल्दी आओ, वरना सोनम डिस्क्वालीफाइड हो जाएगी। अरे मम्मी आप जाने दीजिए ना मुझे, आप इतना लेक्चर क्यों झाड़ रही हैं? मेरा कंपटीशन बस शुरू ही होने वाला है, आप भी ना। अरे क्या मैं तुम्हें लेक्चर दे रही हूँ? राहुल मैं बता दे रही हूँ, इस बार तुम्हें ही जीतना है, ठीक है ना? इन लड़कियों को पीछे छोड़ना है। तुम तो हर बार मेरी नाक कटा देते हो, अगर इस बार तुम हारे तो देख लेना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। तुम तो लड़के हो, तुम्हें तो सारे कंपटीशन जीतना चाहिए, हाँ नहीं तो। अरे मम्मी आप चिंता मत कीजिए, इस बार मैंने बहुत ही अच्छा सेटिंग किया है। <laughs> क्या सेटिंग? हाँ हाँ कुछ भी हो, कुछ भी करो, बस तुम्हें जीतना ही जीतना है। इस बार तुम्हें मेरा नाक कटने से बचाना है। अरे हाँ हाँ मम्मी ठीक है ठीक है, चलो जल्दी से जाता हूँ। अरे ये राहुल की मम्मी भी ना जब देखो तब लड़की लड़का करते रहती हैं। हाँ, क्या लड़कियाँ कम थोड़ी नहीं होती हैं लड़कों से? लड़कियाँ तो आज सारे काम कर लेती हैं जो लड़के कर लेते हैं, हाँ नहीं तो। बस ये सोनम पता नहीं कहाँ रह गई, जल्दी से आ जाए। अच्छा ठीक है बच्चों, अब हमें कंपटीशन शुरू करना चाहिए, टाइम तो बस हो ही गया है। मुझे उम्मीद है सारे बच्चे आ गए होंगे। ठीक है तो सब अपनी अपनी पोजीशन ले लो अच्छे से। चलिए पापा जल्दी चलिए। अरे हाँ हाँ बेटा हम बस पहुँच गए। हाँ पापा चलिए। अरे आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया पापा, वरना मैं टाइम पर पहुँचती नहीं। चलो चलो मैं जाती हूँ जल्दी से, कंपटीशन तो बस शुरू हो गया है। चलो चलो जाती हूँ जल्दी जल्दी जाती हूँ। सब लोग तो खड़े हो गए हैं। सर सर मैं भी हूँ। चलो चलो जाती हूँ जल्दी से अपनी पोजीशन ले लेती हूँ। और फिर यहाँ पर राधा और चंदा भी आ जाती हैं। चलो चलो राधा जल्दी चलो। अरे हाँ दीदी अभी शुरू नहीं हुआ है, चलिए जल्दी से। अरे हाँ चलो बैठ जाते हैं जल्दी से आगे जाकर। और यहाँ पर सारे पेरेंट्स अपने बच्चों को देख रहे होते हैं और उन्हें चेयर कर रहे होते हैं। अरे तुम कहाँ पर रह गई थी, इतना टाइम कैसे लग गया सोनम, कंपटीशन बस शुरू होने वाला था। अरे हाँ मुझे माफ़ कर दो, ये म-, ये मम्मी भी ना मुझे आखिरी टाइम तक प्रैक्टिस करवा रही थी। चलो अच्छा है कि टाइम पर आ गई, वरना मैं तो निकल जाती इस कंपटीशन से। चलो अच्छा है। अरे ये क्या कंपटीशन स्टार्ट होने जा रहा है, ये बंटी का बच्चा पता नहीं कहाँ पर रह गया। अरे अरे मैं आ गया राहुल, हाँ देखो मैं आ गया। अरे वो सब ठीक है, लेकिन सब इंतजाम किया है ना? अरे हाँ हाँ राहुल तुम चिंता मत करो, ये देखो सारा इंतजाम किया है मैंने अच्छे से। हाँ देख लेना बच्चे तो डर जाएंगे और भाग भी जाएंगे और कंपटीशन तुम ही जीतोगे, तुम चिंता मत करो मेरे दोस्त। हाँ हाँ ठीक है, लेकिन काम अच्छे से करना।
आज तो मुझे जीतने से कोई भी नहीं रोक सकता है। अरे वाह, ये तो बहुत ही अच्छा दिख रहा है, एकदम असली दिख रहा है। <laughs> लेकिन हाँ, ये लड़कियां बहुत ही अच्छा चालाक है, उन्हें अच्छे से डराना। अरे उसकी चिंता तुम मत करो राहुल, उन्हें डराना तो मेरी चुटकियों का काम है। तुम जाओ जल्दी से। अरे हाँ हाँ मैं जाता हूँ, मेरा कंपटीशन शुरू होने वाला है, चलो चलो। और यहाँ पर सारे बच्चे लाइन से खड़े हो चुके हैं अपनी अपनी पोजीशन लेकर। अरे वाह सोनम, तुम ही जीतोगी। अरे चिंकी बेटा, तुम कमाल कर दिखाना। अरे राधा देखो तो जरा, सोनम कितने अच्छे से खड़ी है, वही जीतेगी, देख लेना। अरे हाँ हाँ दीदी, देखते हैं कौन जीतता है। <laughs> दीदी भी ना। अरे ऐसे कैसे चिंकी जीतेगी, मुझे एकदम भरोसा है। चिंकी ने तो जमकर प्रैक्टिस किया है, मेरी बेटी ही जीतेगी। अरे ये औरतों को देखो तो जरा, अभी कंपटीशन अच्छे से शुरू भी नहीं हुआ है और ये लोग तो पहले ही प्रेडिक्शन करने लगे कौन जीतेगा। अच्छा ठीक है, लगता है सभी रेडी हो चुके हैं, सबने अपनी पोजीशन ले ली है। अच्छा मेरी सीटी बजाने के बाद सभी छलांग मार देना, ठीक है ना? और हाँ, विनर कोई एक ही होगा, तो कमाल कर दिखाना सब लोग। Yes sir. अरे हाँ हाँ सर ठीक है। अरे हाँ हाँ सर, ओके ओके, मैं ही जीतूंगा। अरे पानी तो बहुत ही ज्यादा गहरा है। अरे वह देखना, मैं ही जीतूंगी। अरे मैं जीतूंगा, मैं देख लेना। <laughs> On your marks get set go. चलो चलो, कंपटीशन तो शुरू हो गया, मैं बैठ जाता हूँ। ये चलो चलो। और यहाँ पर सारे बच्चे पूल में छलांग लगा देते हैं। अरे चलो चलो। और यहाँ पर सभी बच्चे तैरने लगते हैं सिवाय लाला के। अरे अरे ये क्या, ये पानी तो बहुत ही ज्यादा गहरा है, मुझे डर लग रहा है, मुझे नहीं तैरना, मुझे बहुत ही ज्यादा डर लग रहा है। चलो चलो मैं यहाँ से भागती हूँ जल्दी से, मुझे नहीं जीतना कंपटीशन कंपटीशन। अरे अरे लाला कहाँ पर जा रही हो? अरे ये लड़की भी ना, देखो तो जरा कैसे डर कर भाग गई। इसे मैंने कितने अच्छे से प्रैक्टिस कराया था, मेरी नाक कटा कर रख दी इस लड़की ने। फालतू में मैंने इतना खर्चा कर दिया उसके स्विमिंग सूट पर।
और वहां पर बैठी सारी लाला तो जोर से हंसने लगती है।
अरे देखो तो जरा उसे चलो चलो चिंकी जल्दी चलो, जल्दी चलते हैं। अरे हाँ हाँ जल्दी जल्दी पैर चलाओ, देखना हमें जीतेंगे, इस राहुल के बच्चे को जीतने नहीं देंगे। अरे हाँ हाँ चलो जल्दी चलते हैं, चलो चलो जल्दी तैरो जल्दी तैरो, और चलो चलो जल्दी चलो। अरे ये क्या, देखो तो जरा चिंकी कितना फास्ट तैर रही है। ये बंटी का बच्चा कहाँ रह गया, कहाँ पर है, अभी तक नहीं आया। अरे वाह, लगता है मेरी बारी आ चुकी है। <laughs> इन लड़कियों को तो मैं डरा कर ऐसा भगाऊंगा। चलो चलो जाता हूँ। अरे अरे ये क्या है? आ, अरे ये तो शार्क है, जल्दी देखो जल्दी देखो, यहाँ पर शार्क है। चलो चलो भागती हूँ जल्दी से। अरे ये शार्क तो मुझे खा जाएगा, चलो चलो चलती हूँ। <laughs> अरे देखो तो जरा ये सोनम की बच्ची कितनी बड़ी बुद्धू है। चलो चलो मैं तैरता हूँ जल्दी से। अरे सोनम तुम क्या बोल रही हो, यहाँ पर शार्क कैसे आएगा? जल्दी वापस आओ, जल्दी आओ, जल्दी से तैरो वरना तुम हार जाओगी। अरे ये लड़की भी ना। अरे ये चिंकी क्या कर रही है? चिंकी तुम अपना तैरो बेटा, तुम अपने जीतने की कोशिश करो, छोड़ो सोनम को, चलो चलो जल्दी तैरो। अरे देखो तो जरा नेहा को कैसे बोल रही है। ये चिंकी बेटा कितनी ज्यादा हेल्पफुल है, लेकिन ये नेहा भी ना एकदम अपोजिट है चिंकी से।
अरे नेहा ऐसी बातें मत करो, ठीक है ना? अरे हाँ हाँ ठीक है, चलो मैं जल्दी जाती हूँ, जल्दी से तैरती हूँ। अरे नहीं,
अरे ये क्या, मेरा प्लान तो चौपट हो गया, अब तो राहुल मुझे नहीं छोड़ेगा। चलो मैं जल्दी से यहाँ से भागता हूँ जल्दी से।
और यहाँ पर सारे बच्चे एक दूसरे से जीतने के लिए जल्दी जल्दी तैर रहे होते हैं। अरे जल्दी चलो जल्दी चलो, देखना मैं ही जीतूंगी। अरे नहीं मैं जीतूंगी, चलो चलो जाती हूँ जल्दी से।
अरे ऐसे कैसे, देख लेना मैं ही जीतूंगा, मैंने बहुत ज्यादा प्रैक्टिस किया है। चलो चलो जल्दी जाता हूँ, लड़कियों से तो मुझे जीतना ही पड़ेगा।
नहीं मैं जीतूंगी। अरे नहीं नहीं मैं जीतूंगी, देख लेना।
अरे चलो चलो मुझे जल्दी करना पड़ेगा, मैं जीतूंगा, देख लेना। अरे सोनम तुम डरना मत, ठीक है ना, इस पुल में थोड़ी ना कहीं से शार्क आएगा। जरूर ये करतूत राहुल का ही है, उसी ने इसके अंदर शार्क डाला होगा, देख लेना। हाँ ये राहुल ही होगा जो मेरी बेटी को हराना चाहता है नकली शार्क दिखा के।
अरे अरे भाई साहब ये क्या बोल रहे हैं आप? आप मेरे बेटे के ऊपर गलत इल्जाम मत लगाइए, ठीक है ना, मैं सब सुन रही हूँ।
अरे माफ कर दीजिए बहन जी, माफ कर दीजिए। अरे भाई कृष्णा धीरे बोलो, राहुल की मम्मी तो यहीं पर कान लगाकर बैठी हुई है। <laughs> धीरे बोलो भाई।
अरे अरे ये क्या, ये तो एक जलपरी है। <laughs> अरे वाह अरे वाह, जल्दी देखो सोनम, जल्दी देखो, यहाँ पर तो एक जलपरी है। अरे वाह जलपरी तुम कितनी सुंदर हो। सोनम जल्दी देखो जल्दी देखो, यहाँ पर कितनी प्यारी जलपरी है, जल्दी देखो। अरे वाह जलपरी तुम मेरे साथ चलना, ठीक है ना?
अरे अरे चिंकी कितनी बड़ी बुद्धू है। <laughs> हो, यहाँ पर जलपरी कहाँ से आएगी? चलो चलो मैं तैरता हूँ जल्दी से, मैं ही जीतूंगा।
अरे नहीं मैं जीतूंगी, चलो जल्दी जाती हूँ। अरे ये क्या कर रही है चिंकी? अरे चिंकी तुम तैरो, इन सब चीजों पे ध्यान मत दो, जरूर ये काम राहुल का होगा हमें हराने के लिए। जल्दी से तुम तैरो, तुम ही जीतोगी। और फिर यहाँ पर बच्चे फिर से तैरने लगते हैं। चलो चलो जल्दी चलो, देखना मैं ही जीतूंगी, मैं ही जीतूंगी। अरे नहीं मैं जीतूंगी, मैं जीतूंगी। और यहाँ पर चिंकी सबसे आगे होती है। ये मैं जीत गई, मैं जीत गई।
स्टॉप स्टॉप स्टॉप। अरे वाह चिंकी, चिंकी जीत गई है, उसी ने सबसे पहले एंड लाइन क्रॉस किया है। हाँ कांग्रेचुलेशंस चिंकी, तुम जीत चुकी है स्विमिंग कंपटीशन।
ये मैं जीत गई है मम्मी, मैं जीत गई। अरे अरे वाह मेरी चिंकी जीत गई है, बधाई हो बधाई हो, मेरी चिंकी जीत गई। अरे ये क्या, सोनम तो हार गई, लेकिन कोई बात नहीं, चिंकी तो जीती है ना, कांग्रेचुलेशंस चिंकी।
अरे वाह मानना पड़ेगा, चिंकी इतनी छोटी होकर भी स्विमिंग कंपटीशन जीत गई। हाँ बहुत ही अच्छे चिंकी बेटा। अरे ये क्या, पता नहीं सोनम की मम्मी ने कैसा प्रैक्टिस करवाया था, मेरी बेटी हार गई। हाँ नहीं तो।
अरे नहीं, इस राहुल ने फिर से मेरे नाक कटा दिया, देखो तो जरा, इससे अच्छी तो ये लड़कियां हैं, कितना अच्छा काम करती हैं। ये लड़का तो बस प्लान बनाते रहता है, आने दो इसे घर पे, मैं इसे बताती हूँ, ये नहीं कि अपनी मेहनत से खेले। और यहाँ पर सभी लोग तालियां बजाने लगते हैं।
अरे वाह अरे वाह, बहुत ही अच्छे चिंकी।
अरे वाह, बहुत ही अच्छे बच्चे।
अरे वाह अरे वाह, तुम तो जीत गई चिंकी, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। Thank you Sonam, <laughs> मुझे बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है, मैं जीत गई। अरे हाँ, तुम सही बोल रही हो।
अरे नहीं, ये दोनों लड़कियां हमेशा कुछ ना कुछ करके जीत जाती हैं। अरे नहीं, अब तो मम्मी मुझे छोड़ेंगी नहीं। चलो मैं जल्दी से यहाँ से भागता हूँ। हिप हिप हुर्रे, हो कॉन्ग्रेचुलेशंस चिंकी बेटा, तुम जीत गई हो। मैं तुम्हारे लिए बहुत ज़्यादा खुश हूँ। तुमने बता दिया, छोटे होने से कोई फर्क नहीं पड़ता है।
और यहाँ पर सभी चिंकी को शेयर कर रहे होते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।